स्वागत है आपका हमारे चैनल नेचुरल टिप्स हिंदी में सुबह खाली पेट भीके हुई काजु खाली के फाइदे इतने सारे हैं कि आईए इसी टॉपिक पर बात करते हैं काजु प्रोटीन फाइबर और हेल्दी फैट से भरपूर होता है बढ़े हुए वजन को हटाने में मददगार बलत शुगर को कंट्रोल करने में और दिल की देखभाल करने में मददगार साबित हो सकता है आज का टॉपिक भीगे हुए काजु से मिलने वाले बेनिफिट के पारे में है काजु हेल्दी, मिटामिन्स, मिनरल्स और हेल्दी फैट का एक बेहतरीन सोर्स है जो शुरीर को हेल्दी बनाए रखने में मददगार है सुबह खाली पेट थोड़ा सक भीगा हुए काजु खा लेने से शरीर में हाई कोलिस्ट्रॉल के लेबल को कम किया जा सकता है और हार्ट की प्रोब्लम को तूर किया जा सकता है दिल की सेहत की बात की जाए तो काजु नंबर वन है काजु में हिल्दी, मोनो अंसेंचुरेटिट फैट भटबट मात्रा में होता है जो खराब पोलिस्ट्रॉल के लेबल को कंट्रोल करके हार्ट को हिल्दी रखने में मदद कर सकता है काजु में पाया जाने वाला पोशकता तो डाइबिटीज रोगियों के लिए बहुत फाइदेमंद है डाइजेशन पर अच्छा परभाव पड़ता है काजु में अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो पाचन में सुधार करके कर्ज की दिकत को तूर कर देता है काजु को राद भर पाने में भीगो कर रखने से भीगे हुए काजु खाने से इसे पचाना आसान हो जाता है अपच जैसी परिशारी नहीं होती काजू खाने से इस्ट्रोक की रोक थाम करने में मदद मिलती है काजू में मैगनेशियम की मात्रा इस्ट्रोक के खत्रे को कम कर सकता है भीगे हुए काजू खाने से इसकिन हिल्दी और चमक तार्फ बनती है आखे भी हल्दी रहती है अधिक मात्रा में काजू खा लेने से फाइदे की जगह नुकसान पहुच सकता है ज़्यादा काजू खा लेने से पेट खराब हो सकता है इसलिए सिमित मात्रा में ही काजू का इस्तेमाल करें दिन भर में तीन या चार काजू से ज़्यादर नहीं खाना चाहिए सिर्दर्द में और माईग्रेन से पीडित होने वाले लोगों को अधिक मातरा में काजू नहीं खाना चाहिए काजू में मौझूद अमीनो एसिद सिर्दर्द को और भी बढ़ा सकता है काजू खाने का सही समय, सुपह खाली पेट खाएं, काजू की तासीर गर्म है, सर्दी के मौसम में काजू को अपनी डाइट में जरू शामिल करें, कमजोर पाचन वाले सीमित मात्रा में ही काजू का सेवन तरें, गैस, एसिडिटी ज्यादा बन रही हो, तो काजू के सेवन स बचें, सुगर का लेबल ज्यादा बढ़ा हुआ है, तो ऐसे पेसेंट काजू खाले से पहले अपने डॉक्टर से राइट जरू ले ले, गैस, हमारे चैनल नचुरल टिप से हिंदी को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक क कीजिए, शेयर कीजिए, और बिल आइकन को टच करना न न भूलिएगा, वीडियो अपलोड होते ही, नोटिफिकेशन आप तक पहुसता रहेगा, थांक्स पर वच्चिंग,